Atomic Radius क्या होता है और ये कितने तरह के होते हैं और ये कैसे वेरी करते हैं अलोंग द पीरियड और डाउन द ग्रुप। नमस्ते, मेरा नाम Mandeep Dalal है और इस लेक्चर में हम इन्हीं प्रश्नों के उत्तर खोजने की कोशिश करेंगे। तो भाई हमने क्या पढ़ लिया था? कॉज ऑफ पीरियोडिसिटी या भाई पीरियोडिक प्रॉपर्टीज क्या होती हैं, ठीक है। अब हमने क्या पढ़ना है, तो भाई उनमें एक पहली पीरियोडिक प्रॉपर्टी बताओ कौन सी है? Atomic Radius. ये भाई इनमें आपको एक से ट्रेंड आपको देखने को मिलेगी, आपको एक वही सिमिलैरिटी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। Atomic Radius बताओ भाई, तो डेफिनेट, तो पहले हम क्या पढ़ेंगे? Definition of Atomic Radius, फिर हम क्या पढ़ेंगे? टाइप ऑफ Atomic Radii, तीसरा क्या होगा? Trends in Atomic Radii in Periodic Table. तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं? Atomic Radius, कि भाई Atomic Radius क्या होता है। तो भाई देखो Atomic Radius क्या होता है कि किसी एटम का, कोई एटम है, उसके न्यूक्लियस के सेंटर से लेके जहां तक उसकी आउटर मोस्ट शेल हो ना, बोलो भाई, जहां तक उसके आउटर मोस्ट शेल का एक तरह से भाई सिग्निफिकेंट एक तरह से भाई इफेक्ट हो, वहां तक उस दूरी को हम क्या बोलते हैं बताओ भाई? एटॉमिक। मान ले एटम यहां तक है तो ये क्या होगा हमारा? Atomic Radius, ओके। लेकिन भाई एक एटम को अलग करके उसका रेडियस निकालना बहुत मुश्किल होता है। उसकी बताओ वजह क्या होती है? पहली बात तो आपको पता है कि जो वेव फंक्शन होता है एटम के अराउंड जो न्यूक्लियस होता है उसका तो क्या होता है भाई, इलेक्ट्रॉन कैसे रहते हैं? वेव लाइक, और वेव कहां तक फैली होती है? इनफाइनाइट तक। आपको पता भाई वेव पूरी तरह तो जीरो कहां जाके होती है? इनफाइनाइट पे, इजंट it? तो भाई क्योंकि इसीलिए कोई एटम की कोई शार्प बाउंड्री तो होती नहीं कि हम भैया कह दें जैसे कोई, कोई बॉल हो भाई कि यहां से यहां तक क्या है इसका रेडियस, तो भाई एटम की कोई शार्प बाउंड्री तो नहीं होती ना, ठीक है। तो Atomic Radii निकालना भाई इंडिविजुअल एटम क्या होता, क्या होता है? Almost impossible. इंडिविजुअल एटम का Atomic Radius निकालना क्या है? ऑलमोस्ट भाई इम्पॉसिबल, ठीक है। तो हम क्या करते हैं बताओ? तो हम जो एटम होता है ना, जो दूसरे एटम्स की असेंबली में होता है, हम उस असेंबली में क्या निकालते हैं उसका रेडियस, क्योंकि भाई इंडिविजुअल एटम देखा जाए तो वो तो कहां तक फैला होता है? इनफाइनाइट तक, इजंट it? तो भाई इसीलिए Atomic Radius हम अकेले एटम का कभी नहीं निकालते। हम क्या करते हैं बताओ?
अरे बोलो भाई, हम वो जो एटम है दूसरे एटम्स की असेंबली के साथ असेंबली में होता है, दूसरे एटम्स की विसिनिटी में होता है, उनके भाई उनके उसके पड़ोस में और एटम्स भी होते हैं, ठीक है। और फिर ये देखते हैं कि वो एटम उन बाकी एटम से किस तरह से जुड़ा हुआ है, किस तरह के बॉन्ड से वो उससे कि भाई किस तरह से बॉन्डेड है, उस बॉन्ड के जरिए हम क्या निकालते हैं उसके अलग अलग तरह के रेडियाई। इसीलिए भाई Atomic Radii. तो बताओ एटम का रेडियस कैसे निकलता है, अकेले एटम का कि दूसरे एटम्स की के क्या बोलते हैं भाई उन दूसरे एटम्स के साथ जब वो होता है तब उसका रेडियस निकलता है, जब वो और एटम्स के साथ होता है तभी उसका हम क्या निकालते हैं रेडियस। तो दूसरे एटम्स के साथ वो कई तरीके से हो सकता है, वो हो सकता है मेटेलिक बॉन्ड के जरिए बन रहा हो भाई, हो सकता है वो एटम जिसका आप क्या निकाल रहे हो रेडियस, वो दूसरे एटम से कैसे जुड़ रहा हो, मेटेलिक बॉन्ड के जरिए, आयनिक बॉन्ड के जरिए, कोवलेंट बॉन्ड के जरिए या van der Waals force of attraction के जरिए, समझे बात। तो उसके रेडियाई भी क्या होते हैं भाई, अलग अलग तरह के होंगे। बात आपको पहले पड़ी, इसीलिए आप देखो भाई यहाँ पर हमने साफ साफ लिखा हुआ, बताओ भाई तो Atomic Radius, इसलिए बताओ भाई मेनली कितने टाइप के होते हैं बताओ भाई, कोवलेंट रेडियस नहीं आना आपको, वेरी गुड। आप यहाँ पर देखो भाई, इसीलिए तो क्या होता है covalent radius, ionic radius, van der Waals radius और भाई मेटेलिक रेडियस। तो पहले हम बताओ क्या पढ़ेंगे, कोवलेंट रेडियस, ठीक है। तो कोवलेंट रेडियस क्या होता है, कोवलेंट रेडियस भाई ये होता है कोई एटम जब दूसरे एटम से बंधा हो कोवलेंट बॉन्ड के जरिए, ठीक है बात। तो मान लिया एक एटम ये है और एक एटम ये है, इनमें ओवरलैप हो रखा है भाई, अरे भाई ये क्या है इनके न्यूक्लियस, और इनके अंदर, इनके अंदर बताओ, बताओ क्या रखा है ओवरलैप। मान लिया ये एच टू का एटम ही है, ठीक है बात। तो आपने बाउंड्री यहां से लेके यहां तो नहीं माननी है, आपने बाउंड्री कहां से कहां तक माननी है, बोलो भाई, यहां से लेके यहां तक। आप कह सकते हो कि अगर मैं इस बॉन्ड लेंथ का हाफ कर दूं तो ये बाउंड्री क्या कहलाएगी बताओ भाई, ये दूरी क्या कहलाएगी, इसका कोवलेंट रेडियस। तो ये मैं कैसे निकाल सकता हूं, अगर मैं किसी तरीके से ये बॉन्ड लेंथ निकाल के एच टू मॉलिक्यूल की, सी एल टू मॉलिक्यूल की उसका हाफ कर देता हूं तो मेरे पास अपने आप क्या जाएगा बताओ भाई, कोवलेंट रेडियस। बात आपको पहले पड़ी, यानी जो एटम कोवलेंट बॉन्ड बना रखा हो, जो एटम अपने पड़ोसी एटम से कैसे बॉन्ड बना रखा हो उसने भाई कोवलेंट बॉन्ड, तब आप उसका क्या निकालते हो भाई, इफेक्टिव रेडियस। इफेक्टिव रेडियस का मतलब क्या है कि उसका एक्स, उसका भाई एक्सटेंशन कहां तक है कि उसके बाद दूसरे एटम का एक्सटेंशन एक तरह से प्रभावशाली होने लग जाए, यहां तक है ना भाई। उसके बाद तो ये ये इसका भाई एक तरह से भाई इफेक्ट आना शुरू हो जाता है ज्यादा, तो, तो उसको हम क्या बोलेंगे, कोवलेंट Radius. समझ गए बात भाई? और कोवेलेंट Radius काफी, मैं आपको बताऊं भाई, काफी कम होते हैं, ठीक है भाई। ये आप निकाल सकते हो होमोडायटोमिक मॉलिक्यूल्स में भी और भाई हेटेरोडायटोमिक मॉलिक्यूल्स में भी। और ये आपको भाई पढ़ा, आपको भी पता भी है, जो बच्चे मेरे पास पढ़े हुए हैं उनको पता है कि क्या हमने, क्या हम भाई स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर, रोटेशनल स्पेक्ट्रोस्कोपी के अंदर क्या हम बॉन्ड लेंथ नहीं निकालते क्या स्पेक्ट्रा से? हम रोटेशनल स्पेक्ट्रा में भाई होमोडायटोमिक मॉलिक्यूल की तो बॉन्ड लेंथ हम कहां से निकाल सकते हैं? रोटेशनल रमन से, समझे बात? और हेटेरोडायटोमिक मॉलिक्यूल्स की बॉन्ड लेंथ हम कहां से निकाल सकते हैं? बोलो भाई, सिंपल रोटेशनल से। हाँ ये ध्यान रखियो भाई, मत करियो कि अगर ये एच टू है तो, तो हाफ करना पड़ेगा, अगर एच सी एल हो ना तब ये ना कर दियो कि दोनों का क्या कर दो आप, हाफ कर दो। बात आपको पहले पड़ रही है। तब एक का अगर आपको कोवेलेंट Radius पता होता है फिर उसको भाई उस बॉन्ड लेंथ में से घटा देते हैं। मान लिया एच सी एल का आपको पता है, एच सी एल का आपको क्या पता है बॉन्ड लेंथ, और एच का आपको क्या पता है कोवेलेंट Radius, तो अपने आप किसका आ जाएगा फिर उसमें से घटा दो भाई। अरे बोलो भाई, एच टू में कोवेलेंट Radius कैसे आएगा, बॉन्ड लेंथ का हाफ कर दो। एच सी एल में कोवेलेंट Radius कैसे आएगा सी एल का, बोलो भाई कैसे? एच सी एल की बॉन्ड लेंथ निकाल के और एच के कोवेलेंट Radius उसमें से माइनस कर दो, क्या आ जाएगा आपके पास सी एल का कोवेलेंट Radius, इजंट इट? मैंने बहुत, बहुत प्रिमिटिव सेंस में आपको बताया ये बात, ओके। ये थोड़े और भी ज्यादा क्या होते हैं, सोफिस्टिकेटेड तरीका होता है इनका। आ गया ना आपको भी कोवेलेंट Radius? अरे बोलो, ठीक है। और बताओ फिर क्या हुआ आपके मेटालिक Radius, इसमें क्या होता है, जब दो, जब एक एटम दूसरे एटम के कांटेक्ट में तो हो, जब एक एटम दूसरे एटम के कांटेक्ट में तो हो, लेकिन भाई वो उनमें क्या आपस में मेटालिक बॉन्ड। और आपको पता है मेटालिक बॉन्ड में ऐसे हम ओवरलैप शो नहीं करते। मेटालिक बॉन्ड में हम सिंपली बताओ क्या कर देते हैं भाई, बताओ, अरे इन दोनों का आपस में सेट कर दो भाई, इजंट it. तो यहां पर भी क्या होता है, बोलो भाई, इस लेंथ का क्या कर दो आप, हाफ कर दो, तो आप, आपके पास भाई अपने आप बताओ क्या जाएगा, बोलो भाई, मेटालिक Radius. ये आपको पता होगा ना जब आप क्रिस्टल स्टडी करते हो, क्या अरे भाई यूनिट सेल आप स्टडी करते हो, मान लिया सोडियम के हमारे पास क्या कोई, मान लिया हमारे पास किसी एलिमेंट की यूनिट सेल है, तो यूनिट सेल में भाई दो, दो कॉर्नर होते हैं, कॉर्नर होते हैं, कोने होते हैं भाई, नहीं बात आपको पहले पड़ी। अगर सिंपल क्यूबिक है तो हम यूनिट सेल की एज निकाल के उसका हाफ कर देंगे, हमारे पास क्या जाएगा उसका मेटालिक Radius. समझ गए बात? अरे भाई अगर मेटालिक बॉन्ड का आपने हाफ कर दिया तो वो क्या हो जाएगा आपका मेटालिक Radius. कोवेलेंट बॉन्ड का आपने हाफ कर दिया तो क्या हो जाएगा कोवेलेंट Radius होमोडायटोमिक मॉलिक्यूल के अंदर। ओके, नहीं आया ना? अच्छा ये बताओ मेटालिक Radius में और कोवेलेंट Radius में ज्यादा कौन सा होएगा?
कोवलेंट बॉन्ड भाई स्ट्रॉन्गर होता है। कोवलेंट बॉन्ड क्या होता है? स्ट्रॉन्गर होता है, इसीलिए कोवलेंट बॉन्ड, कोवलेंट Radius क्या होता है? छोटा होता है किससे भाई? मेटालिक Radius से। बात आपको पहले पड़ रही है? अरे बोलो भाई, नहीं बात आपको पहले पड़ी। और बताओ भाई फिर क्या हमारे हमारे पास, बोलो भाई, वंडरवाल Radius, ठीक है। अब बताओ भाई वंडरवाल Radius क्या होता है? अब भाई आपको पता है वंडरवाल Radius के अंदर क्या होता है भाई, यहाँ पर क्योंकि दोनों बॉन्ड्स ना तो दोनों एटम्स ना तो भाई किससे आपस में जुड़े होते कोवलेंट बॉन्ड से, और ना ही आयनिक बॉन्ड से। यहाँ पर सिंपली क्या होती है भाई, weak electrostatic force of attraction. ये आपको पता है ऐसा होता भी क्यों भाई, पता होगा ना। अरे मान लिया हमारे पास आर्गन का एटम है, हमारे पास क्या है भाई, हमारे पास आर्गन का क्या है, एटम आर्गन का, तो, तो क्या होगा, अरे भाई क्या कुछ समय के लिए ये क्लाउड क्या हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा ना, तो उसमें हल्के फुल्के क्या बन जाएगा, नेगेटिव। और अगर ये क्लाउड स्फेरिकल है पूरी तरह से तो सेंटर ऑफ नेगेटिव कहाँ होता है, यहाँ होता है, और सेंटर ऑफ पॉजिटिव कहाँ होता है, यहाँ होता है ना। तो अगर सेंटर ऑफ नेगेटिव और पॉजिटिव क्या है, एक ही जगह पे, तो इसके ऊपर इसमें डाइपोल नहीं बनता ना। लेकिन अगर मोमेंटरली अगर क्या हो जाए, ये क्लाउड थोड़ा सा क्या हो जाए बताओ भाई, डिस्टर्ब हो जाए, तो सेंटर ऑफ नेगेटिव क्या हो जाएगा, हल्का फुल्का सेपरेट हो जाएगा ना। तो हमको पता है कि किसी एटम के अंदर भाई, किसी नोबल गैस का जो एटम होता है, किसी नोबल गैस का जो क्या होता है भाई, एटम होता है, उसमें भी मोमेंटरली क्या बन सकते हैं, कुछ समय के लिए क्या बन सकते हैं, डाइपोल बन सकते हैं ना भाई, और किसी दूसरे में बन सकते हैं, पता होगा ना आपको भाई। अरे भाई मान लिया हमारे पास दो एटम है क्रिप्टॉन के, क्रिप्टॉन का एक एटम, क्रिप्टॉन का दूसरा एटम, तो क्या उनके अंदर भाई, क्या उनके क्लाउड कुछ समय के लिए क्या हो सकते हैं, डिस्टॉर्ट? बोलो भाई, उनसे उनके अंदर क्या बन जाएंगे, हल्के फुल्के डाइपोल, उनमें क्या हो जाएगा, अट्रैक्शन। इसी को हम क्या बोलते हैं, van der Waals force of attraction. पता होगा ना, अगर दो एटम किसी कोवलेंट, किसी केमिकल बॉन्ड से ना बंधे हो, आप कह सकते हो भाई कि अरे भाई, अरे भाई स्मॉलेस्ट डिस्टेंस बिटवीन टू, अरे भाई हम क्या बोलेंगे, smallest distance between two chemically non bonded atoms, chemically non bonded, उनमें केमिकल बॉन्ड नहीं होना चाहिए, तो उस दूरी को हम क्या बोलेंगे, उसका आपको बताओ क्या बोलेंगे, वो, वो हमारे पास क्या, अरे भाई वो बताओ हमारे पास क्या होगा, अरे भाई वो तो क्या होगी, वो तो वो क्या होगी, van der, van der Waals bond length, van der Waals bond length क्या होती है बताओ, smallest distance between two chemical non bonded atoms, वो क्या होती है, वंडरवाल डिस्टेंस। उसका हाफ कर दो, हमारे पास क्या जाएगा, Van der Waals radii, isn't it? और आपको पता भाई वंडरवॉल Radius भाई, क्योंकि मैं यहाँ पर कोई, अरे बिल्कुल देखो मैं थोड़ा मैंने क्या बनाए हैं, दूर दूर बनाए हैं, इजंट इट? तो भाई आपको आप ध्यान रखियो कि ये वंडरवॉल, इसका हाफ बताओ क्या होगा, वंडरवॉल Radius, ठीक है। और आपको साफ साफ आपको दिखाई दे रहा है भाई कि वंडरवॉल Radius बताओ क्या होगा, ज्यादा होगा किससे, कोवलेंट Radius से, इजंट इट? और देखो आप, अब ये बताओ क्या है, अब ये बताओ क्या है भाई, फिर हमारे पास क्या आ गया, आयनिक Radius. अब बताओ भाई आयनिक Radius क्या होता है भाई, ये भी बहुत सिंपल है। आयनिक Radius के अंदर क्या होता है बताओ, हमारे पास कोई आयन है, उस आयन के, मान लिया हमारे पास कोई आयन है, तो उस आयन के न्यूक्लियस से लेके, उस आयन के, अरे भाई उस आयन के न्यूक्लियस से लेके, ठीक है, और उसका जो आउटर मोस्ट शेल होता है उस तक की दूरी को हम क्या बोलते हैं, मान सोडियम एटम है, मान लिया कि हमारे पास सोडियम एटम है, तो उसका तो Radius क्या होगा, Atomic Radius. लेकिन सोडियम आयन हो तो भाई, तो एन ए प्लस के न्यूक्लियस के सेंटर से लेके एन ए प्लस का जो आउटर मोस्ट शेल होता है, आपको पता ना कौन सा होता है, one S two S two P, पता होगा ना आपको भाई, जहां तक टू पी की बाउंड्री सफिशिएंटली फैली हो भाई, उस दूरी को हम क्या बोलेंगे उसका, आयनिक Radius. बात आपको पहले पड़ी, अंतर ये है बस यहाँ पर। और जो ट्रेंड किसका होता है, मतलब आयनिक Radius भी क्या होता है एक तरह का Atomic Radius ही होता है। नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? तो भैया हमारे पास Atomic Radius के बताओ कितने टाइप आ गए, तो बताओ भाई पाउलिंग ने बताओ क्या बताया था, बोलो भाई आयनिक Radius किसके इनवर्सली होता है बताओ भाई, जेड इफेक्टिव मतलब, अरे बोलो भाई बताओ क्या होगा, जैसे जैसे क्या बढ़ेगा इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, बताओ क्या होगा, आयनिक Radius क्या होगा, घटता जाएगा। और ये बात हमको समझ में आती है, अगर इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ेगा तो क्लाउड को ज्यादा एक तरह से श्रिंक नहीं कर लेगा क्या, और क्लाउड क्या हो जाएगा छोटा, और बाउंड्री की अगर एक्सटेंशन कम दूरी तक होगी तो आयनिक Radius भी क्या हो जाएगा, घट जाएगा, इजंट it? अरे बोलो भाई, इसीलिए बताओ क्या बोलते हैं हम भाई, बताओ। और अगर इसको हटाऊंगा तो हमारे पास क्या जाएगा, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी सी। अब जेड क्या है, न्यूक्लियर चार्ज, एस क्या है, स्क्रीनिंग कांस्टेंट। तो बताओ आयनिक Radius का फॉर्मूला क्या है मेरे पास, C by Z minus S. नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? अरे बोलो भाई। और ये भाई इसका मैंने डायग्राम बना रखा है, क्योंकि यूजुअली क्या होता है बताओ भाई, अरे आयनिक Radius, क्योंकि एक आयन को, एक कैटायन को क्या घेर लेती हैं, एनायंस, और एनायन को कैटायंस, और उनका साइज आमतौर पर बताओ क्या होता है, डिफरेंट होता है। तो इनका तो यहाँ याद रखो भाई, यहाँ से नहीं, यहाँ से लेके यहाँ तक एक आयनिक Radius, और यहाँ से यहाँ तक भाई दूसरी आयनिक Radius. बात आपको पहले पड़ रही है भाई?
ठीक है, अब हम देखते हैं भाई trends in Atomic Radius in Periodic Table। अब हमें क्या पढ़ना है, अब आप ये बताओ भाई, आपने Atomic Radius आपने पढ़ लिए ना, डिफरेंट टाइप्स के, चार टाइप्स के थे ना, कौन कौन से? कोवलेंट, मेटेलिक, वंडरवॉल और भाई आयनिक रेडियस। ठीक है, अब हम देखते हैं इनका ट्रेंड, ये भाई मतलब ये टेबल में कैसे बिहेव करते हैं। देखो मैं आपको बताऊँ, मुझे पता है कि ये बहुत ही ईजी चैप्टर है भाई, आप इसको भाई ट्वेल्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हो, लेकिन ये क्योंकि नेट के सिलेबस में स्पेशली मेंशन कर रखा है और इसके ऊपर नेट में क्वेश्चंस आते हैं। अब मैंने यहाँ पर ऐड नहीं कर रखा। एक तो आपको सभी के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको पूरी टेबल में हर एक एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको भाई जुबानी याद होना चाहिए। याद है सभी याद है? स्कैंडियम के, टाइटेनियम के, हैफनियम के पता है? तो भैया आपकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपने जितने भी क्या है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सारे आपको याद होनी चाहिए, कंप्लीट टेबल, पूरी टेबल, टेबल याद करना भाई। Chemistry में भाई जब बुक में पहले टेबल दी होती है तो आपको पूरी टेबल पहली बात तो आपको भाई बिल्कुल दिमाग में प्रिंट होनी चाहिए, और सभी के आपको क्या मालूम होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, तो भाई देखते हैं हम ये कैसे बिहेव करते हैं ionic radius, sorry Atomic Radius। बताओ भाई, अरे ये क्या है, सीधे ट्रेंड्स आ गए यहाँ पर, चलो कोई बात नहीं भाई, ट्रेंड्स ही आ गए, ओके। अब बताओ भाई, जब हम लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं ना तो आयनिक रेडियस यूजुअली घटते हैं, मतलब Atomic Radius भाई सभी तरह के Atomic Radius उसमें सारे आ लिए, मेटेलिक आयनिक सारे आ लिए उसमें। जब आप क्या करोगे भाई, अच्छा एक बात ध्यान रखियो भाई, किसी भी आयन का, किसी भी कैटायन का रेडियस हमेशा उसके पेरेंट एटम से कम होता है। एम प्लस का रेडियस हमेशा एम से क्या होगा, कम, और एम माइनस का रेडियस हमेशा एम से क्या होगा, ज्यादा। ध्यान रखियो भैया, ठीक है। कैटायन का रेडियस हमेशा उसके पेरेंट से कम होता है, एनायन का रेडियस हमेशा उसके पेरेंट से ज्यादा होता है। ओके, ठीक है बात। तो जब आप भाई अलोंग द पीरियड जाओगे तो, तो क्या हो भाई, Atomic Radius घटते हैं। अब चेक करो भाई, बताओ क्या है भाई, बताओ बेरिलियम का। और भाई यहाँ पर पता क्या लिखे होते हैं यूजुअली, ये क्या लिखे होते हैं, कोवलेंट रेडियस। भाई आप कहोगे भाई Atomic Radius तो कई तरह के थे, इजंट it, फिर यहाँ पर हम कौन से लिखते हैं भाई, जहाँ तक संभव होता है बुक्स में अगर स्पेशली आयनिक रेडियस बोला हो ना तो, तो ठीक है, यूजुअली क्या लिखते होते हैं, कोवलेंट रेडियस। और जहाँ पर कोवलेंट रेडियस अवेलेबल ना होता हो ना, वहाँ पर वंडरवॉल रेडियस, क्या अगर आयनिक Radius होएगा तो वो एग्जामिनर बाकायदा बोलेगा, तो मैं इसका आयनिक Radius की बात कर रहा हूं मैं, तो सिंपली क्या बोल दिया, Atomic Radii, तो आपने क्या मानना है, कोवलेंट Radii. बात आपको पहले पड़ी। और जहां पर आपको भाई ये एटम तो कोवलेंट बॉन्ड बनाता ही नहीं। फॉर एग्जांपल आपके क्या होते हैं, नोबल गैस, कई सारी नोबल गैसेस भाई कोवलेंट बॉन्ड फॉर्म नहीं करते हैं बिल्कुल भी। अरे बोलो भाई, तब उनका अगर Atomic Radius दे रखा हो तो क्या दिया होता हमेशा, वंडरवाल Radii. कौन सा होता भाई, वंडरवाल Radius. ओके, नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या? तो बताओ आप अलोंग the period क्या होगा? अरे भाई आप जब टेबल में चलोगे लेफ्ट टू राइट तो क्या होगा, घटेगा, और डाउन द ग्रुप क्या होगा, बढ़ेगा। ये आपको पता है ऐसा होता भी क्यों भाई, डाउन द ग्रुप आते हैं तो Atomic Radius क्यों बढ़ता है, क्योंकि एक नई शेल लगातार ऐड होती जा रही है भाई। और आपने, मैंने आपको पढ़ाया था Radii ऑफ मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी लगातार बढ़ता है भाई एन बढ़ने के साथ, नहीं बढ़ता क्या? इसलिए डाउन द ग्रुप क्या होता है, Atomic Radii बढ़ते हैं और अलोंग द पीरियड क्या होते हैं, घटते हैं यूजुअली। ठीक है, एक आध कोई आपको भाई एनोमली मिल जाए तो बात दूसरी है। ठीक है, आप यहां पर देखो, आप बताओ ये कौन है, बेरिलियम है, बोरोन है, कार्बन है। चेक करो भाई, 0.89, 0.80, 0.77, घटता कि नहीं घटता भाई along the period? Very good. अब अब आप ये देखो भाई, बताओ ये क्या हो रखा है, अरे बोलो भाई, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम, बताओ क्या हो रहा है, Atomic Radius बढ़ता ही घटता है, बढ़ रहा है। बात आपको पहले पड़ गई? अरे बोलो भाई, चलो भाई एक बार हम देख लेते हैं आयनिक Radius, देखते हैं आयनिक Radius बताओ। O two negative, N A positive, M G two positive, सबसे लार्जर कौन होना चाहिए आपके अकॉर्डिंग? ओ टू नेगेटिव भाई। अरे दो शेल इसमें, दो शेल इसमें और दो ही मेन शेल किसमें होती हैं, इसमें होती है, लेकिन इसमें क्या है भाई, दो नेगेटिव। भाई भैया ये बात समझने की है, जितना ज्यादा नेगेटिव चार्ज होगा, प्रोटॉन कम होंगे, इलेक्ट्रॉन क्या होंगे ज्यादा, तो जो प्रोटॉन है वो इलेक्ट्रॉन्स को कम एफर्ट से नहीं बांध पाएंगे क्या, तो उनका एक्सटेंशन क्या हो जाएगा दूर तक। इसलिए जितनी ज्यादा क्या हो गया एनायन, उतना ही ज्यादा क्या होगा उसका Radius बड़ा होएगा। नहीं बात आपको पहले पड़ी? एफ नेगेटिव से लार्जर पक्का किसका होएगा, ओ टू नेगेटिव का, क्योंकि वहां पर क्या है, बेशक शेल वहां पर दो दो हैं, लेकिन एफ नेगेटिव में क्या है बताओ, नौ प्रोटॉन है और दस इलेक्ट्रॉन है, लेकिन ओ टू नेगेटिव में क्या है, आठ प्रोटॉन है और दस इलेक्ट्रॉन भाई। तो आठ प्रोटॉन्स दस इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन्स को इतना बेटर तरीके से नहीं बांध पाएंगे, वो और ज्यादा क्या हो जाएगा, बड़ा क्लाउड, इजंट इट? ओके, बात आपको पहले पड़ गई भाई। और यहां पर आप देखो सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, सीजियम, यहां भी बताओ क्या हो रहा है, आयनिक Radius भी क्या हो रहा है, लगातार बढ़ रहा है ना। अरे बोलो भाई, नहीं बढ़ रहा है क्या डाउन द ग्रुप? आपको ये तो, ये तो लेफ्ट राइट, अरे भाई ये डाउन, अरे भाई इतने क्या इसमें जगह नहीं थी, है तो ये ग्रुप, लेकिन हम इसको भाई अलोंग द पीरियड हमने इसको ऐसे हॉरिजॉन्टली लिखा हुआ है। बात आपको पहले पड़ गई?
और बताओ भाई, अब ये टेबल आपको भाई अपने आप आपको समझ में आ जाएगी। बताओ, अरे बोलो भाई, आप ये, ये, आप ये देखो, मतलब क्या रखा, down the group hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, zero point सैंतीस, one point two three, one point five seven, two point zero three. बताओ क्या हो रहा है लगातार, ऑलमोस्ट सब में क्या हो रहा है, डाउन द ग्रुप इंक्रीज। और अलोंग द पीरियड देखियो भाई, बताओ 1.23, बोलो भाई 0.89, 0.80, 0.77, 0.70, 0.66, 0.64, लगातार क्या हो रहा है बताओ, Atomic Radius लगातार क्या हो रहा है भाई, अलोंग द पीरियड घट रहा है। आपको एक दिन से बढ़ गया तो नियॉन में, अरे भाई क्योंकि नियॉन इनके लिए क्या दे रखे हैं ये वंडरवॉल रेडियाई, क्योंकि इनके लिए ये कोवलेंट बॉन्ड फॉर्म नहीं करते ना, तो इनके लिए क्या दे रखे हैं ये वंडरवॉल रेडियाई, इसीलिए ये एनोमली नहीं है। आपको लग क्या रहा है यहाँ पर, क्या है ये एनोमलीज आपको लग रही है ना भाई, भाई आपको लग रहा है कि तो ये तो एनोमली आ गई इसके अंदर, नहीं बात आपको पहले पड़ी क्या, लेकिन ध्यान रखो भाई ये तो क्या दे रखे कोवलेंट रेडियस, लेकिन ये क्या दे रखे हैं वंडरवॉल रेडियस। बात आपको पहले पड़ गई भाई। और आपको पता है वंडरवॉल रेडियस वैसे ही क्या होता है, कोवलेंट रेडियस से क्या होता है, ज्यादा होता है, इजंट इट? जोर से बोलो, वेरी गुड। अब बताओ भाई, अब मैं झूठ बोल रहा था ना कि क्वेश्चन एट में आते हैं, चेक करो देखो ये क्या रहा भाई, दिसंबर 2014 में आ रखा है भाई। बताओ पार्ट सी में 4 नंबर में बताओ क्या है ये क्वेश्चन में पार्ट सी में रखा है। F negative, N A positive, O two negative, M G two positive. कौन कौन से बोले मैं बताइए। F negative, O two negative, M G two positive, क्या था एक और था भाई, एक और कौन था, एफ हो गया, एन ए पॉजिटिव। तो आप ये बताओ इनमें सबसे अच्छा, अच्छा भाई क्वेश्चन क्या है, दोज हु हैव, बोलो भाई, बल्कि विच हैव, विच हैव आना चाहिए भाई, which have the highest and the lowest ionic radii. बताओ भाई मैं हाईएस्ट और लोवेस्ट आयनिक रेडियाई किन का होना चाहिए, बताओ भाई में से हाईएस्ट किसका होना चाहिए आपके अकॉर्डिंग, ओ टू नेगेटिव का, पक्की बात, वेरी गुड। ध्यान से देखो सब में क्या दो दो शेल, सब में क्या भाई दो दो मेन शेल हैं, एन बराबर टू तक क्या सबका एक्सटेंशन। देखो पहली बात, बात तो सारी सारी क्या है आइसो इलेक्ट्रॉनिक, दस इलेक्ट्रॉन, दस इलेक्ट्रॉन, दस इलेक्ट्रॉन, दस इलेक्ट्रॉन। लेकिन भाई तो ये क्या हो सबसे लार्जर, ये क्या हो सबसे स्मॉलर। जितनी बड़ी कैट, जो सॉरी, जितना कैटायनिक चार्ज ज्यादा होएगा उतना ही साइज क्या उसका स्मॉलर होएगा। तो कौन सा ऑप्शन होना चाहिए बोलो भाई, कौन सा क्या हाईएस्ट और लोवेस्ट बताओ कौन सा होगा? ओ टू नेगेटिव हाईएस्ट और M G two positive lowest, C option. ये भाई पार्ट सी में आ रखा है 4 नंबर में, बताओ भाई। ठीक है, ये चैप्टर बहुत ईजी है, लेकिन वही क्वेश्चन आते हैं तो क्या करें भाई, हमको पढ़ाना पड़ता नेट में, ये बात आपको पहले पढ़ी। और बताओ, the metallic radii are abnormally high for which of the following pairs. ये बताओ भाई इनमें से किसके लिए क्या भाई? अरे भाई the metallic radii are abnormally high for which of the following pairs. इनमें से किस पेयर के लिए मेटेलिक रेडियाई बहुत ज्यादा क्या होंगे बताओ, हाई होंगे, बताओ भाई। ऑप्शन तो आपको नजर आ रहा है, कौन सा? यूरोपियम और यटरबियम। बोलो भाई, भाई बताओ भाई। यहाँ पर इसने बोला क्या है कि मेटेलिक रेडियाई बताओ क्या होंगे, बहुत ज्यादा हाई होंगे ना। इसका मतलब क्या है कि मेटेलिक बॉन्ड यहाँ पर बताओ क्या होंगे भाई, भाई मेटेलिक बॉन्ड यहाँ पर क्या होंगे, वीक होंगे। तो आप पता करियो भाई, ठीक है। ये आप, ये आप खुद देखियो कि ई यू का और वाई बी का सबसे ज़्यादा क्या होगा, मेटेलिक क्या बोलते हैं, रेडियाई। ओके, तो भाई इस लेक्चर में इतना ही। अगर इस लेक्चर के बारे में आपके कुछ प्रश्न हैं या सुझाव हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उनके उत्तर देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो भाई ठीक है, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्ते।